Hello everyone, welcome to my channel. So दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है हमारे बीए प्रोग्राम Second Semester वाले स्टूडेंट्स के लिए। सो, दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ आपके एजुकेशन सब्जेक्ट के असाइनमेंट का एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर। सो, दोस्तों, आप लोगों के एजुकेशन सब्जेक्ट के असाइनमेंट की एक वीडियो मैं ऑलरेडी आप लोगों के लिए अपलोड कर चुकी हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने वो वीडियो ज़रूर देख ली होगी। सो, दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। तो दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू से रिलेटेड सारे पॉइंट आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर हमसे पूछा जा रहा है कि कोलबर्ग द्वारा दिए गए नैतिक विकास के विभिन्न स्तरों और चरणों को उदाहरण सहित समझाइए। तो दोस्तों, आप लोगों से एक फेमस राइटर के बारे में पूछा जा रहा है, थिंकर के बारे में पूछा जा रहा है, जिनका नाम है कोलबर्ग, और उनके नैतिक विकास के जो विभिन्न स्तर हैं और जो चरण हैं उनके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। सो दोस्तों, इस क्वेश्चन से रिलेटेड सारे पॉइंट मैं आप लोगों के साथ वन बाय वन करके डिस्कस करने वाली हूँ। एंड इसके अलावा दोस्तों, मैं आप लोगों के साथ क्वेश्चन नंबर वन की वीडियो ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। एंड आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ क्वेश्चन नंबर टू की सारी डिटेल। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से सारे पॉइंट्स को वन बाय वन करके डिस्कस करना शुरू करते हैं। सो, दोस्तों, हमारा जो सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है हमारा परिचय। तो परिचय आपको कुछ इस तरीके से लिखना है कि मनोविज्ञान व दर्शन शास्त्र विषय में कोलबर्ग ने अत्यंत महत्वपूर्ण योगदान दिया है। कोलबर्ग बहुत कम उम्र में ही शिकागो विश्वविद्यालय में पढ़ाने लगे थे। बाद में कोलबर्ग ने हार्वर्ड विश्वविद्यालय में पढ़ाना शुरू किया। उन्होंने कई प्रतिभा संपन्न व्यक्ति जैसे Rousseau, John Dewey, James Mark आदि के लेखों व सिद्धांतों का विश्लेषण किया। लॉरेंस कोलबर्ग ने पियाजे के नैतिक विकास के सिद्धांत पर अभूतपूर्व शोध कार्य किया। कोलबर्ग ने पियाजे के सिद्धांत को विकास क्रम प्रदान किया, जो इस क्षेत्र में एक नया कदम रहा। तो दोस्तों, इस तरीके से आप लोगों को इस क्वेश्चन के आंसर में परिचय लिखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं हम हमारे नेक्स्ट पॉइंट की, जो कि है नैतिक विकास के स्तर। तो दोस्तों, क्वेश्चन के अंदर सबसे पहले आपसे स्तर ही पूछा गया है, तो इससे रिलेटेड पॉइंट आपको ध्यान रखना है। नैतिक विकास के मुख्य दो स्तर हैं, नैतिक व्यवहार का विकास स्तर व नैतिक संप्रदायों का विकास स्तर। नैतिक विकास के दोनों स्तर एक दूसरे से अलग-अलग विकसित होते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि किसी व्यक्ति के नैतिक संप्रदायों का विकास जिस स्तर तक हो गया हो उसका नैतिक व्यवहार भी उसी स्तर पर होगा। साथ ही साथ नैतिक व्यवहार की श्रेणी से नैतिक संप्रदायों के विकास के विषय में भी नहीं कहा जा सकता। इसका प्रमुख कारण यह है कि नैतिक व्यवहार ज्ञान की अपेक्षा व्यक्ति के समाज, समाज की अपेक्षाओं, स्वयं की व अन्य व्यक्तियों की सोच, इच्छाओं आदि से अधिक प्रभावित होते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो आपके नैतिक विकास के स्तर आपसे क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है उसके बेसिकली दो प्रमुख स्तर हैं, यानी कि दो मुख्य स्तर हैं। पहला है नैतिक व्यवहार का विकास स्तर, दूसरा है नैतिक संप्रदाय का विकास स्तर। तो दोस्तों ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं हमारे फर्स्ट पॉइंट की, नैतिक व्यवहार का विकास स्तर। प्रत्येक समाज अपने बच्चों को नैतिकता की परिपट्टी में सर्वोच्चतम बनाना चाहता है। साथ ही साथ प्रत्येक परिवार भी अपने सदस्यों का आचरण नैतिक स्तर पर उच्च कोटि का चाहता है। दुनिया का प्रत्येक व्यक्ति समाज द्वारा अनुमोदित नैतिक व्यवहार को मानक मानता है। नैतिक व्यवहार का स्तर प्रत्येक समाज व संप्रदाय के लिए अलग-अलग हो सकता है। बच्चों में नैतिक व्यवहार का विकास मुख्य रूप से तीन तरह से होता है। पहला है लगातार कोशिश। लगातार कोशिश करते रहने से बच्चे नैतिक व्यवहार के आयाम विभिन्न तरीकों को आजमाकर सीखते हैं। जिन तरीकों को समाज नहीं अपनाता है वह स्वयं भी उनकी पुनरावृत्ति नहीं करते हैं तथा अगले तरीके को आजमाते हैं। ये क्रम तब तक चलता रहता है जब तक ऐसे न्याय संगत तरीके न खोज लिए जाएं जिसे समाज अपना लेता है। दोस्तों हमारा सेकंड पॉइंट है नैतिक व्यवहार की शिक्षा। इस तरह के नैतिक व्यवहार का विकास सीधे तौर पर अभिभावकों, परिजनों, सज्जनों व अध्यापकों द्वारा होता है। बच्चों से किस तरह का व्यवहार अपेक्षाकृत है उन्हें शुरुआत में ही बता दिया जाता है, जिसे बच्चों को उस व्यवहार को अपनाने में कोई विशेष दिक्कत ना हो। नियमों की व्यवस्था तथा कृतियों के प्रभावों आदि के विषय में बच्चों को भली भांति बता दिया जाता है। स्वयं अनुभव खोज करके बच्चे जिस व्यक्ति को पसंद करते हैं वह उनके नैतिक व्यवहार को भी अपनाने के लिए अपने अंदर नैतिकता का विकास करते हैं। बच्चे दूसरों का अवलोकन करके नैतिकता भी अपनाते हैं। वह अपने नैतिक व्यवहार का स्तर अपने रोल मॉडल के अनुसार करने का प्रयत्न भी करते हैं।
तो दोस्तों ये हो गया हमारा पहला पॉइंट जिसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं दोस्तों हम हमारे दूसरे पॉइंट की, जो कि है नैतिक संप्रदायों का विकास। नैतिक व्यवहार के उपरांत नैतिक संप्रदायों का विकास सिद्धांत के सही होने या गलत होने के रूप में होता है। छोटे बच्चों में नैतिक संप्रदायों का विकास अमूर्त रूप में ना होकर मूर्त रूप में होता है तथा साथ ही साथ ये शाब्दिक रूप में भी होता है। पाँच वर्ष से छोटे बच्चे सिर्फ मूर्त रूप से ही सोच सकते हैं, इसलिए वह अच्छे व बुरे व्यवहार को संप्रदायों के रूप में समझते हैं। इस स्तर पर बच्चा अपने माता-पिता का कहना मानना, अपने भाई-बहन की मदद करना अच्छा व्यवहार मानता है तथा माता-पिता का कहना ना मानना, भाई-बहन की मदद ना करना बुरा व्यवहार मानता है। अगले स्तर में छात्र संप्रदायों का सामान्यकरण करने लगता है, जैसे झूठ बोलना गलत है, ना कि सिर्फ दोस्तों के साथ झूठ बोलना गलत है। बच्चों के नैतिक मूल्य स्थिर होते हैं। जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं उनके नैतिक मूल्य अन्य व्यक्तियों के संपर्क में आने से लगातार प्रभावित होते रहते हैं। बच्चे अपने घर के नैतिक व्यवहार की तुलना समाज के नैतिक व्यवहार से भी करते हैं। किशोर अवस्था में पहुंचने पर बच्चे नैतिक संप्रदाय का ताना बाना लगभग बना चुके होते हैं, लेकिन इस अवस्था में भी सामाजिक ढांचे में रहकर बच्चों के नैतिक संप्रदायों को वांछित आकार दिया जा सकता है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा सेकंड पॉइंट जो कि आप लोगों को ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये दो स्तर हैं जो कि आप लोगों को ध्यान रखने हैं, जिनके बारे में आपसे आपके क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है। दोस्तों अब बात करते हैं हम हमारे नेक्स्ट पॉइंट की, कोलबर्ग का शोध। कोलबर्ग ने अपने शोध में लड़कों को साक्षात्कार कुछ कुछ दुविधाएं देकर लिया। ये ध्यान रहे कि कोलबर्ग का शोध दुविधाओं के उत्तर पर न होकर दुविधाओं संबंधी उत्तरों के कारणों पर था। पियाजे की तरह कोलबर्ग भी कहानी के माध्यम से बच्चों की नैतिकता संबंधी समझ परखना चाहते थे। कोलबर्ग द्वारा बच्चों को प्रस्तुत की गई हाइजन की दुविधा से हम नैतिक विकास संबंधी चरणों को समझ सकते हैं। हाइन्ज़ ने अपनी पत्नी की जान बचाने के लिए हर मुमकिन प्रयत्न करने का प्रण लिया। कुछ समय पहले ही शहर में एक वैज्ञानिक ने रेडियम तत्व का प्रयोग कर इस विशेष प्रकार के कैंसर का इलाज खोज लिया था। वैज्ञानिक ने सौ डॉलर का रेडियम खरीदकर उस दवाई को दो हज़ार डॉलर में बेचने का फैसला किया।
हाइनज को वैज्ञानिक की दवाई के विषय में पता चला। जब हाइनज केमिस्ट से दवाई खरीदने गया तो दवाई की कीमत सुनकर वापस लौट आया। हाइनज ने हर हर जानकार व्यक्ति से धन मांगा, लेकिन वह केवल सौ डॉलर ही जुटा पाया। हाइनज फिर से केमिस्ट के पास दवाई लेने गया और अनुरोध किया कि या तो उसे दवाई सौ डॉलर में दे दी जाए या बची हुई कीमत चुकाने के लिए समय दिया जाए। केमिस्ट ने हाइनस को दवाई देने से मना कर दिया। आखिरकार परेशान होकर हाइनज ने केमिस्ट के स्टोर में चोरी करके अपनी पत्नी के लिए दवा चुरा ली। उपयुक्त कहानी के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों पर विचार करें। क्या हाइनज को दवाई की चोरी करनी चाहिए थी? अपने उत्तर के लिए कारण भी दीजिए। साक्षात्कार के समय कोलबर्ग ने बच्चों से उनके जवाब के कारण बताने के लिए कहा। इससे पहले सवाल के बाद बच्चों से अन्य सवाल पूछे गए जिससे उनके जवाबों के कारण भी पता चले, जैसे कि क्या हाइनस को दवाई चुराने का अधिकार था, क्या केमिस्ट को अपनी खोजी हुई दवाई को मुंह मांगे दाम पर बेचने का अधिकार था आदि। सभी सवाल बच्चों के द्वारा दिए गए उत्तरों के कारणों पर जोर दे रहे थे। सवालों के जवाब व उनके कारणों को वर्गीकृत कर कोलबर्ग ने नैतिक विकास की कुल तीन अवस्थाओं व छह चरण सुझाए हैं। इन चरणों को हम अध्ययन के अग्रिम भाग में समझेंगे। यहाँ ये समझना भी आवश्यक है कि प्रत्येक अवस्था में दो चरण सम्मिलित किए गए हैं। इस तरह कोलबर्ग ने नैतिक विकास की कुल तीन अवस्थाएं व छह चरण सुझाए हैं। तो दोस्तों, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है प्रथम अवस्था, पूर्व पारंपरिक नैतिकता की अवस्था। इस अवस्था में बच्चों के तर्क उनकी व्यक्तिगत ज़रूरतों व अनुभवों पर आधारित होते हैं। प्रथम चरण, दंड अज्ञात दंड अज्ञाकृत अभिविन्यास। तो दोस्तों, ये हमारा पहला पॉइंट है। इस पॉइंट को आप लोगों को अच्छे से समझना है। इस चरण में बच्चा सामान्य रूप से कठिनाइयों से दूर रहने की कोशिश करता है। इस अवस्था में अत्यधिक अहम केंद्रित चिं-, केंद्रित चिंतन पाया जाता है। बच्चों की सभी व्यवहारिक क्रियाएं स्वयं की आवश्यकताओं व इच्छाओं की पूर्ति तक ही केंद्रित रहती हैं। इस चरण में बौद्धिक या सामाजिक परिणामों की जगह भौतिक परिणामों पर आधारित समझ विकसित होती है। बच्चों के हितों से जुड़ी बातों से नैतिकता का परिचय मिलता है। इस चरण में बच्चे दंड से बचने के लिए व बुरे परिणामों से बचने के लिए आज्ञा आज्ञाकारिता का पालन करते हैं। कोहलबर्ग द्वारा सुझाए गए पहले चरण पियाजे के प्रथम सिद्धांत के अनुरूप हैं। हाइजन की दुविधा के जवाब में बच्चों ने हाइजन द्वारा दवाई को चुराना गलत माना व अपने उत्तर का मुख्य कारण चोरी के प्रभाव जेल सज़ा को माना। दूसरा कारण व्यक्तिगत पुरस्कार व विनियम अभिविन्यास। तो दोस्तों ये हमारा दूसरा चरण है। इस चरण में अहम से केंद्र हटकर स्वयं के साथ साथ दूसरों की आवश्यकताओं की पूर्ति के कार्यों को भी अच्छा मानता है। इस चरण के कार्यों में भौतिक ईमानदारी होती है। इस चरण में नैतिक तर्क का आधार मिलने वाले पुरस्कार व विनियमन पर आधारित होता है। सामान्य रूप से बच्चे जब कोई कार्य इस तर्क को देते हुए पूरा करते हैं कि कार्य करने के बाद उन्हें कुछ ऐसा मिलेगा जो वह चाहते हैं, तो वह इसी चरण का प्रतिनिधित्व कर रहे होते हैं। साथ ही बच्चे मुझे क्या मिलेगा या तुमने नहीं किया तो मैं क्यों करूँ के आधार पर भी नैतिक निर्णयों के तर्क दे पाए दे पाए जाते हैं। जैसे हम सरकार की मदद क्यों करें जब सरकार हमारे लिए कुछ नहीं करती। ध्यान देने योग्य बात यह है कि किसी चरण पर होने होना केवल आयु आधारित नहीं है, बल्कि दिए गए उत्तर के लिए प्रयोग किए गए तर्क हैं। द्वितीय अवस्था, पारंपरिक नैतिकता की अवस्था। इस अवस्था में बच्चे सामाजिक व विधिक अपेक्षाओं को ध्यान में रखकर दुविधाओं को दुविधाओं के समाधान का तर्क देते हैं। तीसरा चरण, अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास। इस अवस्था में किसी भी व्यक्ति को आम सामाजिक धारणा के अनुरूप अच्छा समझा जाता है। जैसे अच्छा बड़ा भाई होने का मतलब है छोटे भाई बहन की मदद करना। प्रस्तुत चरण का आधार समाज द्वारा बनाए गए नियम, परंपरा, आचरण, आचार, व्यवहार आदि है। इस चरण में व्यक्ति द्वारा लिए गए नैतिक निर्णयों का आधार वह सामाजिक स्वीकृति है जिसको विद्यमान रीति रिवाज या परंपरा पृष्ठभूमि प्रदान करते हैं। व्यक्ति अपने कार्य को न्यायोचित ठहराने के लिए अधिकतर सामाजिक नियमों का सहारा लेता है, क्योंकि सामाजिक स्वीकृति पाना उसके निर्णयों की भी स्वीकृति होगी। उदाहरण के लिए जेंडर के आधार पर लड़के लड़कियों के लिए विशिष्ट भूमिकाएँ तैयार कर दी जाती हैं। लड़के और लड़कियाँ इन्हीं पूर्व निर्धारित भूमिकाओं के समस्त व्यवहार करते हैं। इस बात की संभावना है कि व्यक्ति पूर्व स्थापित मानकों को अस्वीकृत करे, परंतु निर्णय के पीछे दिए जाने वाले तर्कों को आधार देने के लिए वे समाज द्वारा पूर्व निर्धारित मापदंडों को ही आधार बनाता है। कुछ मिलाकर कुल मिलाकर इस चरण में तर्क समाज के पूर्व निर्धारित नियमों से ही उदित होता है। चौथा चरण, विधिक व व्यवस्था अभिविन्यास। इस चरण में पारिवारिक भूमिका और अपेक्षाओं की बजाय नियम और कानून पर अधिक बल दिया जाता है। सामाजिक प्रणाली को बनाए रखने व नियमों का पालन करना इस चरण के मुख्य गुण हैं। इस चरण में व्यक्ति किसी भी दुविधा या द्वंद्व के समाधान के लिए दिए गए तर्कों को कानूनी विधाक विधेयक आधार पर तर्क संगत ठहराता है। उसका मानना रहता है कि कानून हमारे लाभ के लिए बनाए गए हैं, अंततः हमें उनका पालन करना चाहिए। ध्यान देने की बात यह है कि इस चरण में कानून या नियमों को मानने के पीछे कारण सज़ा से बचना ना होकर कानूनी व्यवस्था में विश्वास एवं आस्था रखना है, ताकि सामाजिक कार्य प्रणाली यथोचित रूप से संचालित रहे। तृतीय अवस्था, उत्तर पारंपरिक नैतिकता की अवस्था। इस अवस्था में बच्चों का तर्क व्यक्तिगत सिद्धांतों या समझ के आधार पर होता है, जो समाज के नियमों से बंधे नहीं होते हैं। पांचवा चरण, सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास। इस चरण में बच्चों की मौलिक समझ मानवीय अधिकारों के इर्द गिर्द विकसित होती है। कानून का मूल्य इस चरण में चरण चार की तरह न होकर एक व्यक्ति के मानवीय अधिकारों के सापेक्ष होता है। इस अवस्था में परंपराएं, मानक नैतिक सिद्धांत सामाजिक मूल्यों की ओर सरकते नजर आते हैं। सामाजिक अनुबंधों के आधार पर ही किसी कार्य को अच्छा समझा जाता है। इस चरण में व्यक्तिगत मूल्यों व उनके दृष्टिकोणों के प्रति जागरूकता अधिक होती है। किसी कार्य में अधिकतर व्यक्तियों की सहमति प्राप्त करने पर अधिक बल होता है। इस चरण में समाज द्वारा बनाए गए व विधि द्वारा बनाए गए नियमों को समाज व व्यक्ति के भले के लिए बदला भी जा सकता है, मगर इस तरह के फेरबदल के लिए भी समाज का सहारा लिया जाता है। छठा चरण, सार्वभौमिक नैतिक अभिविन्यास। इस चरण में सार्वभौमिक मानवीय मूल्यों की सर्वाधिक महत्ता पाई जाती है। वह इस चरण में लड़के लड़कियां किसी एक व्यक्ति के लाभ हानि के विषय में विचार न करके सार्वभौमिक मानवीय मूल्यों को अधिक महत्व देना देते हैं। इस चरण में नैतिक विकास के सिद्धांतों को तर्क रूप में जांचा परखा जाता है। इस चरण में जीवन के सबसे अमूल्य समझा जाता है। कोहलबर्ग ने नैतिक विकास के चरण को हाइजन की दुविधा पर बच्चों की प्रतिक्रिया द्वारा इस प्रकार समझाया जा सकता है। कोहलबर्ग ने कहानी सुनाने के उपरांत बच्चों से कुछ दुविधापूर्ण सवाल किए व प्रत्येक दुविधा का उत्तर हाँ या ना में था। बच्चों के हाँ या ना के जवाब देने पर कोहलबर्ग ने उन्हें जवाब का कारण भी पूछा था। कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिकता को दुविधा के जवाबों के माध्यम से भी समझा जा सकता है। क्या हाइजन को दवाई की चोरी करनी चाहिए थी? प्रथम चरण, दंड अभि दंड आज्ञाकारिता अभिविन्यास। नहीं, हाइजन को दवाई चोरी नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस वजह से उसे जेल जाना पड़ सकता है। हाँ, हाइजन को दवाई चुरा लेनी चाहिए क्योंकि दवाई की असली कीमत सौ डॉलर ही है, जिसे हाइजन ने देने की पेशकश भी की थी। साथ ही साथ हाइजन दवाई के अलावा और कुछ नहीं चुरा रहा है। दूसरा चरण, पुरस्कार व विनियमन अभिविन्यास। हाँ, हाइजन को दवाई चुरा लेनी चाहिए क्योंकि ऐसा करने से वह अपनी पत्नी की जान बचा लेगा तथा खुश रहेगा, चाहे उसे जेल ही क्यों ना जाना पड़े। नहीं, हाइजन को दवाई नहीं चुरानी चाहिए क्योंकि ऐसा करने से उसे जेल जाना होगा, जो पत्नी की जान बचाने से भी अधिक दुखदाई होगा। तीसरा चरण, अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास। हाँ, हाइजन को दवाई चुरा लेनी चाहिए क्योंकि उसकी पत्नी को को हाइजन से उम्मीदें हैं कि वह हर कीमत पर उसकी जान बचा लेगा, वह एक अच्छा पति है। नहीं, हाइजन को दवाई नहीं चुरानी चाहिए क्योंकि चोरी करना बुरी बात है तथा वह एक अपराधी नहीं है। हाई हाइजन का कोई भी दोष नहीं है, उसने बिना कानून तोड़े हुए अपनी पत्नी को बचाने का हर संभव प्रयास किया है। चौथा चरण, विधायक व व्यवस्था अभिविन्यास। नहीं, हाइजन को दवाई नहीं चुरानी चाहिए क्योंकि कानून व्यवस्था में चोरी की इजाज़त नहीं है। हाँ, हाइजन को दवाई चुरा लेनी चाहिए जिससे उसकी पत्नी की जान बचाई जा सके। साथ ही साथ उसे कानूनी व्यवस्था द्वारा स्थापित सज़ा भी काटनी चाहिए और केमिस्ट को उसकी दवाई की वैध कीमत चुकानी चाहिए। पांचवा चरण, सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास। हाँ, हाइजन को दवाई चुरा लेनी चाहिए क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति को जीवन का अधिकार है। नहीं, हाइजन को दवाई नहीं चुरानी चाहिए क्योंकि केमिस्ट को उसकी मेहनत का फल मिलना चाहिए। छठा चरण, सार्वभौमिक अभिविन्यास।
हाँ, हाइजन को दवाई चुरा लेनी चाहिए क्योंकि एक मानव की ज़िंदगी बचाना किसी अन्य व्यक्ति की संपत्ति से अधिक मौलिक है। नहीं, हाइजन को दवाई नहीं चुरानी चाहिए क्योंकि कुछ अन्य व्यक्तियों को भी उस दवाई की ज़रूरत होगी तथा उन उन व्यक्तियों का जीवन भी उतना ही ज़रूरी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों का जो आंसर है वो पूरा फिनिश होता है। दोस्तों इस तरीके से आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर अपने असाइनमेंट के अंदर लिखना है। दोस्तों जो जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट थे वो सारे मैंने आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। एंड दोस्तों अगर आवाज़ में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई हो तो उसके लिए I am sorry, क्योंकि मेरी आवाज़ कल से थोड़ी सी बैठी हुई है, इसलिए हो सकता है आपको थोड़ी प्रॉब्लम हुई हो। लेकिन दोस्तों आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इस वीडियो को अच्छे से फॉलो कीजिए। एंड दोस्तों अब आप लोगों के एजुकेशन सब्जेक्ट का असाइनमेंट कंप्लीट हो चुका है। एंड दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि अभी तक मैंने आपको जितनी भी वीडियोस प्रोवाइड की हैं आप लोगों के लिए वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होंगी। सो दोस्तों अगर ये वीडियोस आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। एंड येस गाइस, अगर आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलती हूँ मैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।